तो हेलो गाईज, कैसे हैं आप सब लोग, स्वागे दाए आपका इहानू चीडे 5 की वीडियो में अब लास्ट वाली वीडियो में क्या हुआ था, एक पार मैं आपको थोड़ा बहुत एक्स्प्लीन कर देता हूँ लास्ट वाली वीडियो में तुम्हारे भाई ने ले ली है फॉर्चूनर और अपनी टीम में इंडियन कार्स हो गई हैं दो, एक तो लैंड क्रूजर हो चुकी है और एक हो चुकी है फॉर्चूनर जो की बैक साइट पर खड़ी हुई है पीछे की साइड और सही में गाईस फॉर्चूनर की बात करें उससे हमने ओफ रोड वेगरा भी पहुत ज़्यदा कर रहा था जिसे हमें पहुत ज़्यदा मज़ा भी आया यहां पर गाईस एक पर नजर मारो जिन्होंने लास्ट फ़ली वीडियो नहीं देखी उनको मैं बता दू हमने इस फॉर्चूनर का ज को ओफ रोड भी कराया था अपनी ब्रैबस के साथ अब ब्रैबस अपने बॉडी बिल्डर की गाड़ी है फिलाल गाईस इस टाइम पर देखो अपनी सेक्यूरिटी तो पूरा ना यहां पर बड़े हैं तरीके से पहरेदारी कर रही है और आज के जो प्लैंस है आज थोड की वो तो अपनी जा करके ब्रैबस लेकर के आ चुका है और हम लोग भी गए थे फॉल चूनर को परचेस करने के लिए लेकिन गाईस हमने उसको 20 मिलियन डॉलर दे करके पूल देता है कि चल भाई तो यहां से चा सकता है उजह जो भी करना है तो अपना काम खुद का कर ले करेगी क्योंकि ना यार वो अपनी एक फैमिली का मेंबर बन चुका है उससे तो हमें भी उसके लिए काम करना पड़ेगा जो काम है वो तगड़ा तो बहुत चादा है मैं आपको थोड़ा बहुत एक्स्प्लीन कर देता हूं और एक मिनट शाय से हाँ भाई ट्रैवर पर नचर रखनी पड़ेगी थोड़ी बहुत क्योंकि ना फ्रैंक्लिन और बाहर की साइड यह अपना बॉड़ी विल्डर और ट्रैवर और ट्रैवर देख रहे हो हाथ में क्रो बार लेकर के पता नहीं यार क्या कर रहा है यह फ्रैंक्लिन के ना सर के पास ही घूमता जा रहा यह सोच रहा है कि ना कब फ्रैंक्लिन के एक सर के उपर बजा दे लेकिन ट्रैवर मेरी बास सुन ले भाई यह काम नहीं करना है जैसे हाथ गुमा रहा है ना ऐसे तू चुप चाप चला जाई दर से भाई बहुत ज़्यदा गुस्से में है यह अब देखो अपना फ्रैंक जब आपको स्टोरी बता रहा था अब मैं आपको बताता हूं यह जो अपना बॉडी बिल्डर है ना इसका एक भाय था जिसको इसके एक दुश्मन ने मार दिया जान से हमें ना इसके भाय का बदला लेना है और इसके भाय के पास ना कुछ इंपोर्टेंट सी चीज थी अ अब इसको भी डाउट में भाई ये बंदा भी लेकिन जिसने भी इसको भाई को मारा है आज हम लोग उसको पकड़ने वाले हैं वो एक बहुत तकड़ा रिच मैन है और आज उसने एक पार्टी अरेंज करी है इसको भी उसके बारे में आज ही पता चला है कि उसने एक बनाने में लगा हुआ अब शहाए इस ने बनाई लिया ओगा पलैन जहां तक में रहता है बाकी इसको ना पहले काम करने देते हैं और उसके बाद किस्को भी that करेंगे फिर देखते हैं यार कुछ पलैन लेस्टर ने बनाया या تो नहीं बनाया फिलाल गार इस साथ देगी क्योंकि ना इस मिशन के अंदर एक लेडिस की जरूरत है अब भाई अमेंडा अपना साथ देगी जिसको आज तक मैंने किसी भी मिशन में अपने नहीं रखा है तो लेस्टर कह रहा है कि देख उसको कुछ भी नहीं होने दूंगा मैं जो भी मेरा प्लैन है वह ब भाई जो भी होगा मैंने अमेंडा को कॉल करके तो बुला लिया था वो शाय से अंदर आ नहीं सकती क्योंकि ना अपने जो बॉडिगार्ट्स हैं वो भाई किसी को भी परमिशन नहीं देते हैं अब जल्दी से चलते हैं शाय से इतनी भी जल्दी कहां ही आ जाएगी अमें रेंजरोवर आ चुकी है एक काम करते हैं अमेंडा को बोलते हैं कि गाड़ी को अंदर ही लेकर के आ जा अंदर ही लेया अमेंडा अंदर लेया गाड़ी को अर राम से तो उनको एक काम करते हैं अब चलती से ना मैं भी यहां पर खड़े हो जाता हूं अगर मैं ना आता ना तो अपने bodyguards तो Amanda को अंदर की साइड आने ही नहीं देते और यह जित तो पका करते और साथ ही ताथ यह लोग इसकी गेम बजा देते भाई अपनी जो security आप बहुत चादा डेंजर है यहाँ देख रहो यह गाडियां देख रही है हाँ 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 यह अपनी ही गाड़ी है यह फार चूनर है पीचे की साइड यह लैंड कुरूजर है यह ब्रैबस है अपने bodybuilder friend की शैसे Amanda फस्ता मही है न अपने घर पे आपको comments करके बताना आपको क्या लग रहा है ठीक है guys अब चलती से न आजा Amanda पीचे पीचे मेरे क्योंकि Lester ने एक mission में इसको involve कर रहा है अभी मैंने इसको बताया बिल्कुल भी नहीं है लेकिन मेरे को लग रहा है जब मैं इसको बताऊंगा भाई ये गुस्से उससे में लेस्टर के ही थपड़ ना मार दे बाकिश ऐसे नहीं करेगी क्योंकि Lester को ना कि बहुत ज़्यदा बड़ी आदमी समझती है वैसे है ये Lester बड़ी है इसमें समझने वाली क्या बात है तो चलो इस टाइम पर फिलाल हम लोग पहुँच गए हैं Lester के पास और अब भी न Lester ने प्रॉपर प्लैन नहीं हमें बताया एक एक पॉइंट्स करके वो रिवील कर रहा है बाकि एक पॉइंट उसने ये रिवील कर रहा था कि अमेंडा का हमें साथ चाहिए तो अमेंडा को तो हम लोग ले करके आ गही है तो आ गही है मेंडा अब दूसरे पॉइंट्स बता लेस्टर ने और कुछ रिवील कर दिया है पॉइंट्स देखो प्लैन तो मेरे को दंदार लग रहा है लेकिन रिस्क भी हो सकता भाई क्योंकि हमें पुलिस वालों की कॉस्ट्यूम चाहिए और उनका एक फायर एक्स्टिंगुशर चाहिए अगर हमें फायर एक्स्टिंगुशर मिल जाता है तो ख्लैस्टर उसके अंदर ना कुछ करने वाला है अब मेरेको मालूम नहीं है भाई क्या करने वाला है फिलाल गाइस यहाँ पर इनके ना उठती exercise वेगरा start हो चुकी है अब देखो देखा जाएगा जो भी होगा फिलाल इस टाइम पर मैं Trevor और Amanda हम तीनों लोग ना एक restaurant जाने वाले हैं वहाँ पर हम लोग Amanda को hostage बनाएंगे मतलब यार अगर आपको नहीं पता hostage क्या होता है hostage मतलब पुलिस वालों के सामने हम लोग बोलेंगे कि Amanda को हम लोग मार देंगे और एक मिनट एक मिनट एक मिनट मैं तो बूली गया था अपना helicopter आ गया है racer लेकर के हाँ यार मैंने racer को अपने helicopter से बोले थे है अपने घर तक ले आएगा वो फिलाल racer अपना एक helicopter तकड़े वाला लेकर के पहुंच चुका है घर पर और अपने घर पर एक helipad भी है अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूँ आजा भाई racer अब मेरे सर के उपर ही मतले लेंड करवा देना अब चल दी से मैं चलता हूँ आगी की साइड और वहाँ पर helipad है वहाँ ना थोड़ा बहुत racer को भी हम लोग बता देते हैं कि अर्राम से लिया करके कर देगा इनको पार्क अभी एक helicopter ओर है उसको तो हम लोग इधर उधर ही कहीं पार्क करवा देंगे देखरो guys अपना यह जो तकड़ा वाला bulletproof helicopter है यह यहाँ पर पहुँच चुक है बाकी मेरे को लग रहा है कि यह जगा छोटी पड़ जाने वाली है यार लैंड तो हो गया अर्राम से वैसे ठीक है इतनी जगा इस helicopter के लिए प्रॉपर ही बनी है जैसे अरे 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 भाई ठीक है प्रॉपर एक इतनी जगा में आ चुक है अपने helicopter फुलाल देख रहो helicopter तो पहुँच ज़दा तकड़ा है यह वही वाला helicopter है जो अपने को military के करनल ने gift करा था जब हम लोग उस warship पर थे आपको यादी होगा और एक साथ में और helicopter है इसके वो तो अभी खड़ा है अरे हाँ भाई क्या हाल चला है तरके सर तेरे और अपने को आज एक काम करना है तगड़े वाला है आज आप बाकी की story तो लेस्टर ही समझाने वाला है तो चल्दी से न हम लोग चलते हैं अंदर की साइड और हाँ गाईज यार अगर आपको यह वाली वीडियो ची लग रही हो तो वीडियो को जल्दी से जाकर के लाइक कर दो लाइक है मैं पूरे 15,000 लाइक का चल्दी चनल को भी शुरूर से कर दो सब्सक्राइब क्योंकि हम लोग 5 लाइक सब्सक्राइबर्स के बहुत जादा क्लोज है बाकी देखो यार बास्केट बोल वेगरा तो कौन ही खेलता है हम लोग सोच रहे है कि यहां पर दूसरे वाले हैलिकॉप्टर को पार्क करवा दें ठीक रहेगा ना रेसर यार अगर हम लोग इधर कुछ पार्क वेगरा करवा देंगे हाँ हाँ यही बात कर रहू है यह भी बोल रहा है कि बाकी हम लोग कौन सा खेलते हैं यार बच्चे थोड़ी है तो हम लोग यह काम करेंगे यहां पर हेलिकॉप्टर वेगरा को पार्क करवा देंगे बाकी देख लेंगे कोई न्यू जगा भी बन जाए जब तक तो कुछ जुगाड़ी लगा लेंगे साइड में सारे पलाट वेगरा खाली है यार हम लोग यहां पर बेना कोई भी हैलिपैड बनवा करके अराम से अपने उस हैलिकॉप्टर को पाग करवा सकते हैं तो चलो अब चलनी से न चलते हैं मिशन करने के लिए और ट्रैफर जाने वाला है मैं जाने वाला हूँ और साथ में अमेंड़ा जाने वाली है हमें restaurant पर जाना है वहाँ पर एक fake robbery करनी है बनाना है hostage Amanda को और अपना जो main काम है वो है police वालों के कपड़े चाहिए तो देखो यार शाम को ना party है और अपने को सारे काम चोबी करने है costume वाले अभी एक दो घंटे के अंदर-अंदर ही करने होंगे फिलाल Amanda ना एक ही बार में मान गई है यह सारे काम अब सही में यार यह सोच रहे है कि हम सब लोग सही रहे है तो बहुत ज़्यदा सही पहले इसको हग करते है क्योंकि यह first time अपने साथ कोई काम करने वाली है और यह क्या चल रहा है अरे यार यह लोग आपस में चैलेंज दे रहे होंगे एक दूसरे को देख रहे हो अपना जो बाडी बिल्डर है वो रेसर को उठा करके भी पुश अप मार दे रहा है यार सही में ट्रैवर भी हरान हो रहा है कि चल क्या रहा है वाई इतनी कितनी जाना इसमें ठीक है यार अब चल दी से ना हमें यहां से निकलना होगा और हम लोग चलने वाले हैं अमेंडा, ट्रैवर और मैं तो देखो अभी हमें जाना रेस्टोरेंट पर लेकिन उससे पहले हमें एक क्लोज की शॉप पर जाना होगा वहाँ से ना एक मास्क लेना होगा मैं मास्क ले लूँगा, ट्रैवर मास्क ले लेगा फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है और उसके बाद अमेंडा को हम लोग नॉर्मल रेस्टोरेंट पर लेकर के जा करके छूड़ देंगे जैसे कोई कस्टमर नहीं होता, फिल्कुल वैसे और उसके बाद ना हम लोग भी जाएंगे वहाँ एम करेंगे जा करके रेस्टोरेंट के अंदर बाकि आप लोग देखो, मैं समझा कह रहा हूँ देख करके आपको ज्यादा मजा आएगा अगर प्लैन सक्सेस्फुल कंप्रीट होता है तो बिलाल ट्रेवर यार गाड़ी को भी थोड़ा पीछे कर दे रेंजरोवर घड़ा हरकी अमेंडा ने आगे अमेंडा को आकर के गाड़ी के अंदर बैठ चुकी है और ट्रेवर भी रेंजरोगर को बापस से फॉर्चुनर वाली जगा के सामने बाग कर देगा लिया करके तो ठीक यार फॉर्चुनर को मैं बाहर की साइट तो लेकर के आ चुका हूँ बाकि कितनी ज्यादा अमेजिंग लुक का रही है यार फॉर्चुनर की ये जितनी बार भी मैं चला रहा हूँ उतनी ही बार मैं बूल रहा हूँ क्योंकि जितना भी बोलो बहुत ज़्यादा कम है ट्रैवर और ट्रैवर ना थोड़ा खतरनाकी बंदा है जिस करके अगर ये घर पे रहता फ्रैंक्लिन के सामने तो लड़ाई इनकी गाईस पक्का हो जाती जिस करके लेस्टर ने बोला कि तू यार ट्रैवर को पहले यहां से बाहर निकाल अपने साथ लेकर के जा इसको क्योंकि ये लोग लोक भी नहीं भाएंगे बाई मैं तो फिर बीन को कंट्रोल कर लेता हूँ अब भगाता हूँ मैं अपनी जल्दी से गाड़ी को और किसी ना शॉप पर चलते हैं ठीक है यार अब जल्दी से पहले ना अपनी गाड़ी को भगा करके ना एक क्लोज पर कोई भी रेंडम अगर देखो पुलिस को तो बुलाने में ना हम लोग बुला सकते हैं कोई रिस्क नहीं है पुलिस अगर आएगी लेकिन कोई कराइम करना पड़ेगा उसके लिए जैसे किसी पेकसूर को मारना पड़ेगा या तो कहीं छोटी मुटी रॉबरी करने तो बस यही प्लैन है पुलिस आएगी तो हम लोग उनके कपड़े चुरा लेंगे जो भी हमें बोला गया लेस्टर ने कपड़े चाहिए और उनके भी कपड़े चाहिए ट्रक समेट जल्दी से देखा जाएगा जो भी होगा फिलाल मास्क कहां पर है यार यार यह तो कैप यार ट्रैवर अब जल्दी से मास्क वेगरा डूड़ने पड़ेंगे तो ठीक है यह बॉक्स में एक बार चेक करके देखते हैं तो चलो यार फाइले इस ताहिम पर ना हमने तोनों ने मास्क वेगरा डाल लिया है और ट्रैवर का तो कुछ अलग सीन है यार एक तो यह अब चल दी से ना हम लोग अपनी गाड़ी के अंदर चल करके बैठते हैं और बाकी यह बगल में ही गाड़ी को उन पाक करके चला गया यार बता नहीं यार अब चल दी से ना हम लोग अपनी गाड़ी को रिवर्स करते हैं और यहां से सीधा चलते हैं अब हम लोग कोई भ अबढ़ाड़ को काम इस Would utilities इसीन फिर वह रेश अब पल Engineer तो इस टोन इसे फिल फानी इस ट्रैम न शुल से हम आपने ब्र kraff पोपुलर चाउप बर्गर शॉट पर और उपती के अंदर वह अंदर आपको अदर हैं अगर शॉट के और उसके बाद अभी ट्रैवर गाड़ी के अंदर ही बैठा रहेगा फिलाल इस टाइम पर चल भाई अमेंडा अब मैं तेरे को लेकर के चलता हूं सीधा अंदर के साइड और अभी के लिए मैंने अपना मास्क तो रिमूव कर दिया है किसी को शक पी ना हो औ देख रहे हो जो आइस क्रीम बेचने माला बंदा मेरे को लग रहा है उसने एक सूपर हीरो के कॉस्ट्यूम डाल लिया और इधर देख लो अमेंडा भी पहुले दा खुश हो रही है तो देखो अमेंडा भी यहां बरागर के क्लैप करने लग गया है और कहरे है कि इसको आ ठीक है यार इधर तो देख रूगाइस हर तरफ लोग बैठे हुए हैं और बहुत जादा खाने में लगे हुए हैं तो चलो सारा बाइक काम कर दो आप एक बर्गर पैक कर दो साथ में एक मॉन्टेंड ड्यू के जिसको खा करके इन मैम को पूरा मज़ा जाए ठीक है यह र पर अमेंडा तो जा चुकी है किसी भी एक टेबल पर बाकी अपने को होस्टेज इसको बनाना है ठीक है तो पकड़ना पड़ेगा अब चल्दी से बैठते हैं हम लोग चल करके अपनी फॉर्चूनर के अंदर ट्रैवर बैक साइट पर है पहले अपने को देखो पर कोई भी शक नहीं करने वाला बस नीचे के साइट चलते हैं बीच के वहां पर ना इसको लिजा करके मैं पारक कर दूँ अपनी खाड़ी को और पॉर्चुनर की ड्रिफ्ट अरे वाई क्या प्रॉपर लगी है यार वैसे ड्रिफ्ट वगरा मारने तो मेरे कुछ से नही पिलाल लग गई है तो अब क्या ही करें और भी मारें के बाद में तब ठीक है अब जल्दी से मैं अपनी ना इस से फॉर्चुनर को लेकर के पहुच के हूं बीच वाले रास्ते पर दूप बहुत चाद है जिस करके मिरे को लग रहा है कि कोई भी बंदे इदर नहीं है मैं इसको ना तो बड़ा यहां पर बाक करके जाने वाला हूं इस वाले रास्ते पर यहां से हम लोग इसको ऊपर की साइड चडा लेते हैं अब चल दी से ना पारकिंग है आगे की साइड तो भाई एक भी घाड़ी नहीं है पुरी पारकिंग खाली है नीचे की साइड है अब तो नीचे वाली पर चलते है, अब कहां से लेकर के चलो, मैं फॉर्चुनर को, एक काम करता हूं, यहां से उतार दे, दाइपता भी तो चले, 4 x 4 का कमाल, तो चलो गाइस, इस टाइम पर फॉर्चुनर को टेस्ट करने का टाइम आ गया है, 4 x 4 का कमाल भी तो अपने को देखना पड़ेगा, ठीक है, तो चलो, इस टाइम पर हम लोग अपनी काड़ी को आगे की साइड लेकर के चलते हैं, बहुत ज़्यादा अराम से, और यह जा कॉमेंट्स करके मेरे को बता देना कहीं कोई चुडा करके न अपनी घाड़ी को ले जाए, अब कोई भी अपने कोई गाड़ी को चुडाना होगा, ठीक ठाक सी रगें जिसमें तीन लोग बैट सके, ट्रैवर एक गाड़ी डूवड इसमें तीन लोग बैट सके, क्योंकि जादतर मैं इतनी भी गाडियां देख रहा हूँ तो सिटीट देख रही है और ये नहीं है इसको नहीं क्योंकि ये एक SUV है अपने को पुलिस से बच करके भाग रहा है तो पतली पतली गलियों से हमें निकलना होगा अपनी गाडी को लेकर के पिलाल गाईस मेरे को तो पोई भी गाडी ही नजर नहीं हारी है यार वो जा रही है वो जा रही है सामने के साइड रै यार वो जा चुका है वन्दा ने तो वो गाडी पूरी प्रफ एक भी इपने लिएर यहाह पर यह जो घारी है नहीं को waar ब जानी प्लिस को चकमाference है झाल गरी होंगे अब देखो यार देखा जाएगा कोई ना कोई गाड़ी जल्दी से ट्रैवर तो भी तोड़ा बहुत आगी की साइड जा रहा हूं तो फिलाल गाइस इस ताइम पर मेरे को तो कोई गाड़ी नजर नहीं आ रही है सिवाए यह जो बड़ी बड़ी गाड़ीयों क अब पता नहीं यार ट्रैवर को कोई गाड़ी मिली या तो नहीं मिली वह भागता ही जा रहा है एक गाड़ी नजर तो आ गई थी लेकिन भाई फू बंदा जारा था घर की साइड तो हम लोग इस पकट पा तो फाइली शाइद से ट्रैवर को इक गाड़ी दिख चुकी है अबे भाई टू सीटीड है यार ये उसके जो दरवाजें हैं वो तरे को पीछे की साइड भी नजर आ जाएंगे इसको लेकर के चलेगा इस ट्रक को इस नहीं भाई इसमें मैं नहीं जोरी नहीं करने एक मिनट एक मिनट अब भी अगर इसके साइरन बज गए तो पूलिस आ जाएगी और एक मिनट गाड़ी मिल गई गाड़ी मिल गई ट्रावर शाहस से यही गाड़ी है न तो कुछ सीटीड नाओ भाई अभी मैं लाट मार करके तोड़ दूँ है इस गाड़ी को अगर यह टू सीटीड निकले और यह बंदा गाड़ी को अरे यार यह गाड़ी भी टू सीटीड ही है यार देख रहे हो जाने देते हैं फिलाल इस टाइम पर कोई गाड़ी मेरे को नहीं लग रहा कि टू सीटीड से अपने को फोर सिटीड मिलने वाली है आओ यार मेन हाइवे पर चल लिया ट्रैवर इधर कोई भी फाइदा नहीं है मेन अना हम लोग हाइवे के उपर आ गए है यहां पर कोई मिल जाए तो मज़ याद आएगा बाकि गाड़िया तो कमाल कमाल की आरी है इधर और यह है क्या यह भी टू सिटीड है बस अपने को फोर सिटीड को ही मिल जाए मज आज आएगा यह है क्या नहीं यह भी नहीं है अब तो मिली जाएगी हम लोग मेन हाइवे पर चुआ गए है अब यह जार यह जार यह जार यह जार इसको रोकना था रुको यार, अब तेरे से ही काम चलाना पड़ेगा, तू देदे गाड़ी अपने, इसमें, कल भाई, ट्रैपर बैट अब जुल्दी से, और मारना नहीं है, हमें किसी को भी जान से, ठीक है, वो चीज़ याद रखना, हमें क्या करने जा रहा है, अरे मतम लड़ना भाई, अरे देख रुगाई, इसने तो, ओ भाई, उनीसा जाएगी, कोई फाइदा नहीं है, और रुपंदा मर गया, हमने नहीं मारा है, भाई, इस बंदे नहीं, अरे भाई, पागली हो गए है, एक बार में, तो सब इधर, ये मिल गया गाड़ी, ये गाड़ी फकड़वाई, जिसकी हमें तलास की पूरी ब्लैक कलर, रुको, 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 सर, बहुत भागली है, अब, चलो, अ अब इंडा के पास, और वहां जाकर के, एम वगएरा करकर के, पूरी स्पीछे करवाएंगे, जलो गाइस, इस टाइम पर, मैं और ट्रैवर, अपने इस ब्लैक परी को लेकर के, पहुच गए है, बर्गर शॉट के क्लोव, अब, देखो, रिस्क वाला काम तो है, क्योंकि अपने को ये काम करना ही पड़ेगा, अब हम लोग पीछे नहीं हो सकते, क्योंकि जो अपना बॉडी बिल्डर न्यू फ्रेंड है, उसके भाई की मौत का बदला, अपने को लेना ही होगा, जिस करके हम लोग पूरी प्रेपरेशन वेगरा कर रहे हैं, तो फाइनली हम अब ध्यान से सुन ले भाई, ट्रैवर डगकन, अमेंडा के गोली मत मार देना, और कितने भी बंदे होंगे उनको गोली नहीं मारनी है, अपने को ठीक है, अपने को बस पुलिस वालों के उपर गोली चलानी है, वो भी अगर बात जादा खराब होती है, तो, मेन बात यही पर एक अंटी अलग पागल हो रखी है, बाकी तो सब लोग नॉर्मल हो चुके है, तो ठीक है, इस ताइम पर भाई, यह लोग क्यों अपने को घुर रहे हैं बड़ी द्यान से, रिको गाई, हम लोग ना जल्दी से चलते हैं, और बोलते हैं कि अपने को कुछ चाहिए, औ यहां पर भाई, सफाई चल रहे है, कुछ गिरा दिया किसीने और कॉस्टमर लड़ने में लगा हुआ है, तो देखो गाई, इस ताइम पर, अब इस काम के लिए हम लोग आया है, उसको करते हैं, स्टाट और यह बंदा कह रहा है कि सर, और दो, और तो बेटा, यह चुप सब लोग इदर भागना शुरू कर चुके हैं, अमेंडा भी एक्टिंग कर रहे हैं, कितनी खतरनाक वाली, अब देखो गाई, जितने लोग भी इदर थे ना, सबको हमने हैं, सबके सब इदर घबरा चुके हैं, और बाकी, अपना मेन फोकस तो यही रहेगा, कि हम लोग कि चाहें, और अमेंडा, अमेंडा को हमने बूला था कि तेरे को एक्टिंग करनी है, पुलिस को कॉल करने की फिलाल, इसने एक्टिंग कुछ भी नहीं करी है, हमने इसको एम करके इदर ही रोक लिया है, बाकी इसने सबके सामने पहुँ ज़दा तगडी एक्टिंग करी चाही करें, तू बेहोश हो पहले इदर से, चाहदा हीरो बन रहा था, और एक मिनट एकादे को ना पहले पीटते हैं क्योंकि पुलिस का मेरे को कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, कि कप पुलिस आने वाली है, चाल इदर से, इनको मैं भी पुश कर रहा हूं, और इसको भी मा बाकि अब मैंने फिटना शुरू कर दिया ना इनको एक आदी बार, तो यह शैस से कुछ ना कुछ तो करेंगे, देखो गाइस यहां पर ना हमें पुरे 10 मिनट फेट करते करते, अब पुलिस के साइरन का साउंड आना शुरू हो चुका है, और बाकि अपनी जो मांग है, ह पुलिस वाले हाँ पर पहुंच चुके हैं, मैं इनके उपर फायर करता हूँ, मारें इनको नहीं, और यह देख रहो, यह लोग फायर नहीं कर पाएंगी, क्योंकि हमने इसके उपर चुहिम कर रखा है, ट्रैवर ने अमेंटा को पकड रखा इधर देख रहो, और अगर व पर पाइब बता दे रहे हैं, और यह जो पुलिस वाला इसके मार दो कर मैं सोच रहा हूँ, अगर मारूँगा तो प्राब्लम बढ़ जाएगी, फिलाल हमारी जो मांग है, एक पुलिस वाला पहले अंदर आए, पहले भाई एक पुलिस वाला ठीक है, और आजा आजा जल्दी से आजा मेरे पीछे पीछे और चुप करके पीछी साइड खड़ा रहा है, अब देख मेरी पास सुन, हमारी जो मांग है, हम होस्टेज को लेकर के जाएंगे, जिस काम के लिए आया है, हमने पैसे वेकरा इदर लूट लिया है, बस, अब हम होस्टेज को बीच रा सकती है, अब यह जा करके बाहर जा रहा है, दूसरे पुलिस वाले को बताने के लिए, और फिर यह अपनी टीम से बातचीत करेंगे, तो जिस करके ना शैस से यह लोग मान जाएंगे, देखो गाइस इसने भी बोल दया कि हम लोग फाइट के मूड में नहीं है, तो उसका इम डाउन होगा, तो मैं कुछ करने वाला हूँ, तो गाइस यह जो बात है ना रॉबरी वाली, इसमें ना कम पुलिस वालों का खतरा है, क्योंकि अगर हम लोग बड़े क्राइम करेंगे, जैसे कि रॉबरी और कुछ और तो दिक्कत हो सकती है, तो फाइनली, इस टाइम मेरे को बाहर की साइड निकलना चाहिए, क्योंकि एक पुलिस वाले ने तो हैंड्स अप कर लिया है, और तू भी पीछे की साइड चल, पीछे चल भाई, मैं ठोक दूँगा गंदे वाला तिरको, चुप चाप से अपनी गाड़ी में बैट जा करके, और पुलिस तो नहीं आ रहे हैं, पत ऐसे ही रहना मैं ठोक दूँगा पहुँच जदा गंदा नहीं तो, इस राइम पर मैं अपनी गाड़ी के अंदर तो बैट कया हूं, और मैंने इनके उपर भी एम कर रखा है, तीक है, अब जल्दी से कोई रास्ता लूड़ना पड़ेगा, रास्ता यही है तो एक काम करते हैं, जल्दी से ना, इसको टकर मार करके साइड करते हैं, बाइक बगार का, और कुछ का रहा, अभी ठोक दूँगा भाई, मजाक निकर रहा मैं, जो दूसरी गोली होगी, सही में मत्थे बरी होगी तुमारे, अब जल्दी से ना, इनको बुलाते हैं, और अब जल्दी से ना, तब तक वो लोग आ जाएंगे, बागी जो पुलिस वाले हैं, यह बस अपने को देखते जा रहे हैं, और मेरी बास सुनो ऑफिसर, ठीक है, बाकी हमने सब को छोड़ दिया है, और हम लोग अधर से निकलते हैं, और यह लोग आई अब इसको पकड़न पका आएंगे, अमेंडा को, क्यूंकि मैंने बोकin इसको आ जाकर चौड़ देंगे, और हमने अमेंडा को भी पीछे की साइड ही भीठाा हुआ है, निकलने को जल्दी से हुए है हट अने सब सामने से, अरे भाई, उन्होंने शुकर करeous देखा नहीं है, मैंने बिदौर को लोग को फायर कर दिया पूरे फुल स्पीड में मैं अपनी गाड़ी को यहां से लेकर के जा रहा हूं और एक मिनट एक मिनट अराम से अराम से अराम से तीक है इस टाइम पर देख रहे हो वह अपने को रोकने के ट्राइ कर रहे हैं लेकिन अब टाइम है पतली सी घल्यों से कालने का अपनी गाड़ी को कि डील के अनुसार अब हम लोग काम नहीं कर रहे हैं उन्होंने अपने को बूला था कि अपने को पीच हाईवे पर जा करके गाड़ी स्लो कर देनी है तो हम लोग अमेंडा को रोक देंगे लेकिन नहीं हमने ऐसा काम नहीं करा जिस करके यह वालों को भी अंदर ले जाएंगे और उसके बाद इनकी जो काड़ी है उसको चुराएंगे और इनकी जो कॉंस्टुम है उसको हथी आ लेंगे बहुत ज़्यादा टकड़ा प्लैनलेस्टर ने बनाया है और रुको जल्दी से ना अरे नहीं यह टक्कर मार करके अपनी गाड अपनी गाड़ी को पूरी फुल स्पीड में मैंने दे तो रखी एरेस और यहां से ना थोड़ा बहुत तो अरे मैं रॉंग जाने के ट्राइग कर रहा था लेकि नहीं जा पाया रुको जाए अब चल्दी से ना यहां से धुमाते अपनी गाड़ी को और अराम से अरे अरे जो गाड़ी की कंडिशन है वो बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है आपके सामने है और एक मिनट और मैं भगा करके अपनी गाड़ी को ले करके तो आ गया हूं उदर से और देखो पुलिस वाली गाड़ी भी आ रही है अपने पीछे जंप करके आ चुकी है अब मेरे को बाइकर्स भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं सामने चीक गाइस इस ट्राइम पर मैं अपनी काड़ी को ले करके पहुँच के आऊं कच्छे वाले रास्ते पर खेलो मैं इस ट्राइम पर अपनी काड़ी को ले करके ना इस गरनल के अंदर आ गया हूं और बाकी यह देख तो वो अमेंडा को छोड़ देंगे लेकिंस अपनी केम से बजा देंगे अब चल्दी से और कोई है क्या है यहाँ से अपनी घाड़ी को मैं मोडता हूं ठीक है अब चल्दी से भगाता हूं और देखरो वो लोग अपने पीची आ रहे हैं पुलिस वाले तो यह शुकर करो अपनी काड़ी को यहाँ से ले conflict लेख़ में चलते है। और इनकी आउटफिट बेगरा चुडा लेंगे और यहां मैं आ गया हूँ पुलिस वाले भी अपने पीछी आ रहे हैं तो ठीक है गाइस आरे ने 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 यहां पर बस चड़ जाए अपनी गाड़ी तो चड़ चुके है अपनी गाड़ी हो ज़ए था अराम से अब कहा है है वह दिख रहे हूँ वह पीछे से आ रहे हैं हम लोग यहां से जा रहे है अब यह जाने दो यार ठीक है टीक है थीक है बस हम लोग तो चूंदी हैं देखो गाइस यार इस टाइम पर न हमें पुलिस से बच Know बचते पूरे 20 से 25 बिनन तो चुके हैं और हम लोग अपने बंकर वाले रास्ते पर आ गये हैं अब आपको ये लोकेशन देख करके अंदाजा हो गया होगा कि किस बंकर की बैबात कर रहा था इदर और हम लोग फिल्कुल उसी लोकेशन पर हैं अब चलदे से यहां से ना अपने काड़ी को मेरे को लेट मोनना होगा ठीक है ठीक है ठीक है पुलिस वाली भी पीछे लगे हुए है और ये लोग सोच रहे हैं कि बस अब हम लोग फच गए और अब हमें कोई भी नहीं बचा सकता रुको यार मेरे को अपनी काड़ी को ना लीचे के साइड बचार लेना चाहिए और वो जो गेट सापने बंकर का वो फिस साइड को था मैं अभी प्रॉपर पूली चुका हूँ और भाई समझ गया मैं कहाँ गेट में ठीक है अब चल दिसे ना यहां से मैं अपनी काड़ी को लेकर के चल रहा हूँ पुलिस वाले भी आ चुके हैं अब अपनी काड़ी को मैं डिरेक्ट अंदर गुजा दूँगा अपने बंकर के और उसके बाद आप लोग भी देख करके हैरान हो जाओगे कि क्या सीन होने बाला है फिलाल इस ताइम पर वो देख रहो पुलिस वाले अपनी काड़ी को लेकर के आ रहे हैं अब देखो क्या सीन होने वाला है आप देखो मैं कुछ भी नहीं बताने वाला पुलिस वाले बस पहुंचते ही होंगे टाइम पर और मैं भी थोड़ा ना कवर में हो जाता हूं फाइनली पुलिस वगयरा की गाड़ी आ चुके हैं देखरो वो लोग पंकर में अराम अराम से आये आये है अब चुमैन काम मैंट देख पर ने चाले अप पर यहां पर यहां पर आपको सप्राइजग ऑल मख से पाचिट work करें और मेंटा कर लिए और ने कर लिया है उनके उपर एमिकि हमारा ही until और यहां पर जो दोनों पुलिस वाले थे इन्होंने अपने हैंड्स अप कर दिया तो ठीक है वेटा अब अपने हाथ दोनों के दोनों ऊपर ही रखना क्योंकि तुम घिर चुके हो चारू तरफ से अब देखो गाइस इस ट्राइम पर हमें इनका वहीकल भी मिल चुका है इन इसकी भी मतनी है कि यह भी कुछ कर पाए चलो गाइस इस ट्राइम पर इसको भी हमने भी होश कर दी है जो इसकी गन है वह भी अपने हाथ में आगी है और यहां पर तो उन्हों की कोस्टुम अब हम लोग निकाल लेंगे इनका वहीकल है और इसमें से भी GPS चिप निकालनी पड़ेगी ठीक है तो फिलाल इस ट्राइम पर ना बैनी उस वाले रूम में है तो बैनी भी आ जाएगा और हमने पूरी प्लैनिंग पहली करके रखी हुई है तो ठीक है अब चल दी से काम सारा स्टार्ट करते हैं इस ट्राइम पर बैनी भी आ चुका है जैसा कि मैंने बाकि ट्रेवर एक काम कर रहा है इनके जो भी डिवाइसी है जो भी गन्स है वह सब अटाकर के पूरा खतम कर देगा कि कोई भी पुलिस वाला यहां पर ट्रीस ना कर पाए अपने को अमेंडा ने लेस्टर को इनफॉर्म कर दिया है और लेस्टर ने बोला कि माइकल को भे फायर एक्स्टिंग्विशर लेकर के आना फायर फायर फाइटर्स वाली लेकर के आना और उनका एक ट्रक लेकर के आना एक गाड़ी अपने पास हो गई है पुलिस वाली अब एक फायर फायर फायटर्स वाली हो जाएगी तो ठीक है भाई ट्रैवर आज जल्दी से चलो इ पर देखना पड़ेगा कि कोई खत्रा तो नहीं है ना वैसे कोई पुलिस वाला तो नहीं है इधर बाकि यह जो बंदे लोग देख रहे हो यह लेस्टर के ही बंदे हैं जो कि अपने बेस को भी पहार से कवर रखते हैं और आपको लग रहा होगा कि यह वरकर से बिल्डर है नहीं भाई लेस्टर एक हैकर है तो सब कुछ ना उसने भाई पूरी खतरनाक तरीके से प्रिपेर कर रखा तो चलो यार फैट्रेबर बैट अब चल्दी से गाड़ी में अब भाई एक तो भाई का यह खतरनाक सी गाड़ी लग रही है पूरी चौड़ी सी अब इसको लेक करता हूं तो चुरू से कॉमेंट्स करके बता देना फिलाल शॉटकट वेगरा मारते हैं बाइक है बाई कोई गाड़ी थोड़ी है जिसको हमें पूरे रोड पर ही भगाना है हम लोग इस से ओफ रोड भी कर सकते हैं फिलाल इस टाइम पर आपको पता है अभी 30% अपना का बाड़े और भी ब्लैंस है तो ठीक है अब चल दी से भगा तो अपनी बाइक को और भाइप फीली भी मारती है यह बाइक तो बहुत ज़्यदा प्रॉपर है तो चलो गाइस इस ट्राइम पर मैं और ट्रेवर अपनी बाइक को लेकर के पहुँच गया है फाइर डिकार्ट पहले ना हम लोग इधर उदर थोड़ा बहुत चेक कर लेते हैं अब ट्रेवर थोड़ा अलर्ट रहे ना और देखो गाइस सामने के साइड ना कुछ बंदे मेरे को नजर तो आ गया है और यह देख रहो सामने के साइड ही खड़े हो चुका है रुको गाइस मैं अपनी व करने के लिए और कई लोग मर चुके हैं देखो गाइस हफडा तफड़ी में कई लोग भागेंगे और फिर हम लोग मोकेप का फाइदा उठा करके गाड़ी चुरा लेंगे तो ठीक है ट्रैवर अब तू जा सकता है और देख रहो ट्रैवर के एक्टिंग देख रहो भाई जाती है फिलार ही लोग ना बीना को सोचे समझें बीना कोई रिसर्च करें सीधा अपनी काडियां लेकर करके यहां से भागेंगे क्योंकि ना गाइस ट्रैवर गया ही ऐसे डरापने वाले तरीके से अब देखो गाइस यहां पर ना साइरन वेगरा भजने शुरू को चु और मैं भाग करके ना इधर की साइड आ चुका हूं देखो गाइस रिस्क वाला काम है क्योंकि यह जो दो फायर फाइटर वाले बंदे हैं यह नॉर्मल बंदों से बाचित कर रहे हैं शायर से उन्हें कुछ लेसन वेगरा बता रहे होंगे और ट्रैवर भी आपर अपना आकर की कवर में हैं अब यह कह रहा है कि अंदर की साइड ना एक ट्रक खड़ा हुआ है जिसको हम लोग चूड़ा सकते हैं तो रूप पाइट रैपर आजा नॉर्मल से हैं ना हम लोग इदर उदर चलेंगे और बाकी वो दोनों लोग ना इधर की साइड ही देख रहे हैं और एक फाइरफाइटर वाले का ट्रक तो मेरे को नजर आ चुका है देखो गाईज एक बंदा भी खड़ा हुआ है अगर हम लोग डैरेक्ट अंदर जाएंगे तो रिस्क वाला काम हो सकता है पहले तो ना हमें एक काम करना होगा कोई टूर वेगरा इनका अगर मिल जाए तो बात बन जाएगी रुको यार जल्दी से ना मैं भाग करके बैक साइट पर आ चुका हूँ और मेरे को कुछ स्टेर्स नजर आ रही है यह रास्ता कहीं को जाएगा क्या एक डूर मिल गया भाई रुको एक डूर के अंदर चलता हूँ मैं यह उपन होगा क्या अरे नही यह टूर है क्लूज और पीछे के साइट एक अपने को ट्रक तो नजर आ चुका फाइरफाइटर वाला लेकिन में प्रॉब्लम यह है अकेला ट्रक नहीं चाहिए अपने को अपने को कॉस्ट्यूम्स वेगरा भी चाहिए होंगी जिस करके कुछ और अपने को प्लैन बनान हुए हैं लेकिन अंदर की साइट में जाओं तो जाओं कैसे एक कीई स्ट्यूर है मेरे को अगर है यहां पर भी जा करके कोई भी पाइदा नहीं है तो एक काम करिया है ट्रैवर अब बहुत ज़्यादा ओ वाई जिस चीज को मैं बोलने जा रहा था इसने तो वो कर भी लि को इनको शाय से कुछ मालूमी नहीं है देख रहे हो यह तीनों लोग आपस में पाचित कर रहे हैं और इंको कुछ भी अता पता नहीं है तो मैं काम करता हूं पीछे से चल करके इनको भी बजाना शुरू कर देता हूं और चलने कली दर्से अरे यार यार यह अंटी इनकी टीम में लग रही है मेरे को अब चल्दी से ट्रैवर तुना ट्रक ले करके भागे ना शू करते और इसको अरे बाई जल्दी से ना मारना पड़ेगा चलो इस ट्राइम पर मैंने तीनों को बिहोश कर दिया अब चलता हूं सीधा अंदर की साइड अब बाकी ट्रैवर अरे यहां पर देख लो पुरी शौक को धूना शुरू कर दिया इसने अब चल दी से ना मैं भी चल करके न ट्रक के अंदर अरे बैट वे तो ले बाई एक मिनटी लेगेगा बसे मेरे को बैटने में तो चलो अब मैं भी न ट्रक के अंदर बैट चुका हूं चलो ट्रैवर और म पुलिस की गाड़ी से अब जीपेस हम लोग फायर फाइटर के ट्रक से भी निकलवा लेंगे और साथी साथ बैक के अंदर फायर एक्स्टिंग्विशर है अब मेरे को उसका मालूम निया भाई लेस्टर ने उसको ग्यों मंगवाया है लेकिन लेस्टर बहुता कि ना उसम से इस पायर फाइटर वाले ट्रक को और देखो अब जो मेन काम है वो तो हमने कर लिया है विकल्स का कपडों का अब जो रहे गया काम वो है उस बॉड़ी बिल्डर के दुश्मन को खिदनाप करना उस खतरनाक सी पार्टी में जा करके अब देखो भाई कपड़े देख रह और शाय से इन दोनों ने इसमें से जीपेस वेगरा हटा लिया जिस ट्राइप से यह लोग कमफटेबल हो करके खड़े हुए है और यहां देखो यह जो बंदा है शाय से यह कुछ करने वाला है उस फायर एक्स्टिंग्विशर का और फ्रेंकलिन भी यहां पर पूरा खु अब अपने को करना क्या है उस पार्टी के अंदर चाह गर करके वो लैस्टर से पूछते हैं अब गाईज इस टाइम पर लैस्टर ने आपने को बता दिया है अब यह गाहर है कि हमें उस माफिया की पार्टी में ऐसे पर्मिशन नहीं मिल सकती क्योंकि ना वहाँ पर एक एक बंदे को उसने खुद चून करके बुला है और उस पार्टी के अंदर कोई पुलिस वाला नि जा सकता कोई फायर टिपार्टमेंट से नि जा सकता तो हमें क्या काम करना है उस पार्टी के अंदर जाना है और ऐसा शो करना है कि हम लोग उस पार्टी में रेड मारने के लिए आए हैं और चेक करने के लिए आए है कि हमें डाउट है कि वहाँ पर कुछ वैपन वेगारा सप्लाई हो रहे हैं उस पार्टी के अंदर कुछ पैसे का लें दिन चल रहा है तो देखो वो पुलिस वालों को डिरेक्ट को ऐसे नहीं मार सकते तो इसी पावर का फाइदा उठा करके हमें उस पार्टी के अंदर जाना है और वहाँ पर ना एक ये जो फायर एक्स्टिंग्विशर को वो बंदा बनाने में लगा हुआ है उसको वहाँ पर जा करके रखना है और कुछ टाइम बात हम लोग बाहर जाब आएंगे तो उसको कर देंगे ब्लास जिस करके होगा तकड़ा वाला धमा का और फ्रैंक्लिन उस बंदे को ले करके वहाँ से भाग जाएगा उस बंदे के ड्रैंक्लिन को उस गाड़ी तक पहुचना होगा जिस बंदे के हम लोग पीछे हैं वो भागेगा रश करेगा डर के मारे उस गाड़ी तक और अपनी जब वो गाड़ी में बैठेगा उसके बाद गाईस फ्रैंक्लिन ले करके वहाँ से नो दो गया रहा हो जाएगा गाड़ी को यही प्लैन है तो सुनने में तो सिंपल लग रहा होगा लेकिन फिलाल इस ट्राइम पर शाम भी होने वाली है तो ट्रैवर चल भाई अब अपने को भी ना कपड़े वेगरा चेंज कर लेने चीए मैं पुलिस वाले कपड़े डाल लेता हूँ और यह फायर फाइटर वाले कपड़े डाल लेगा तो चलो अब चल्दी से हम लोग चलते हैं सीधा रूम के अंदर और चल करके कपड़े वेगरा चेंज करते हैं तो चलो इस टाइम पर मैंने तो पुलिस वेगरा के आउटपिट डाल लिया है और चल्दी से मैं तो रेडी हूँ यहां से निकलने के लिए और ट्रैवर ने भी इस टाइम पर तेकरो फाइर डिपार्ट्मेंट वाले कपड़े वेगरा डाल लिया है तो चलो इस टाइम पर हम दोनों लोग रेडी हैं अब देखो गाईज हम एना टाइम थोड़ा बहुत लग जाएगा क्योंकि वो इन्वेंशन चल रही है एक पायर एक्स्टिंग्विशर की उसके अंदर बॉम फिट करा जा रहा है और साती सात देखो वह आग बुजाता है लेकिन उसके अंदर एक टाइब का फ्लेम फ्रोवर फिक्स करवाया जा रहा है लेस्टर के फ्रेंड की मुदस से लकिन असान भी नहीं है तो चलो गाई जार यहां पर पूरे एक घंटे के बाद इन्वेंशन पूरी कंप्लीट हो चुकी है यह फायर एक्स्टिंग्विशर पूरा रेडी हो चुका है यूज होने के लिए अब यहां पर देखो अपने जितने फ्रेंड है सबके सब सामने के साइट जा करके खड़े हो चुकी है और यह जो लेस्टर का फ्रेंड है जिसने इसको इन्वेंट करा है यह कह रहा है कि चल माइकल अब तू इसको ट्राई कर और पहले तो एक नॉर्मल बटन दबा तो मन और उसी टाइम आपने देखा यहां पर आग निकली रुको यार एक पर मैं फिर से ट्राई करूँगा यहां पर देख रहो यह नॉर्मल चलेगा और अगर हम लोग इसको दमाएंगे तो भाई क्या खतरनाक वाली आग निकलने शुरू हो चुके इस फायर हुआ तो ठीक है अब हम लोग यहां से निकलने के लिए पूरे रेडी है क्योंकि पार्टी में भी जाना है शाम उने से पहले पहले तो चलो अब चल दी से ना उसमें वैपन तो अलाउड नहीं है यह जो फायर निकलेगी ना यह एक तरह से अपनी प्रोटेक्शन है क्यों यह मेरे को ही जला दे और यहां से निकल चुक है और क्रिमिनल और मैं हम लोग जाने वाले हैं पुलिस की गाड़ी में और यहां पर जो अपना मेन काम है वो हो चुक है शुरू तो साइरन वगरा भी क्लोज कर लेते हैं क्योंकि मेरे को ना कोई भी ना चक्कर नहीं और वो देख लो वो सबको गीला करके भाग गया है ट्रैवर यह भाई ऐसा ही है और फ्रैंक्लीन देखो गाई बार के साइड है जहान मुझ की भी कहरा है कि यार इसको पीछे के साइडी बॉडी गार्ड जैसी फील लेनी है तो रुक यार पहले मैं निकलता हूं इदर से स इतनी भी यहां पर नॉर्मल पप्लिक है ना या तो लेफ्ट राइट हो जाएगी या तो स्लो हो जाएगी क्योंकि ना यह लोग सोच रहे हैं कि हम लोग एमर्जेंसी पर जा रहे हैं पहुँ जादा तगडी किसी अब यहां से अपने को राइट लेना होगा अपनी पर ड्राइब कर रहा था तो अब सही है गाईज अब हम लोग राइट वेपर आ चुके हैं और जो पार्टी है एक बड़े से विल्टिंग के ऊपर हो रही है अब हमें ना यहां से भगाना होगा अपनी गाडियों को और वाकी बुच्छों बंदे को हम लोग किनाप करने क यह जा रहे है ना वो एक ओल्ड मैन है उसकी ना वाइट बीड है शायद से वाइट बाल भी है अब प्रॉपर तो मेरे को मालूम नहीं है वो तो पार्टी पे जाने के बात ही पतर चलने वाला है तो चलो अभी स्ट्राइबर पूलिस के गाडियों की स्पीड तो बड़ी खतरनाकी है देख रहो फायर फाइटर्स वाला ट्रक तोड़ा सा अभी पागल है कि ट्रैवर के कर रहा है यहां पर देख रहो दोनों हमारे वहिकल्स पूरी पूल स्पीड में निकल रहे हैं और अरे वाई वाई कर गैंग तुम लोग क्या कर रहे हैं इस तो बाइकर का सम हो चुकिया है तो भगाता है काड़ी को अचलों गाईज यार इस टाइम पर हम दोनों लोग ना पहुंच चुके हैं उस होटेल के पूख ज़्यादा क्लूस जहां पर दूरी है माफियास की पार्टी और वहां पर धीर सारे माफिया हैं अब हमें यहां पर अपनी काड़ी को रोकना होगा अराम से क्योंकि देखो सामने के साइट बहुत ज़्यादा मेरे को सेक्यूरिटी वेगारा नजर तो आ चुकी है और फ्रैंक्लिन पीछे के साइट है अब फ्रैंक्लिन ना उतर करके अपना इस पार्कूर्क में यहां फीट कर लेगा हमारा जब हम लोग न इस पहुत ज़्यादा सेक्यूरिटी है और यह लोग अपने को जाने भी देंगे की नहीं जाने देंगे चलो अब चल दी से न मैं यहां पर उतरता हूं और मैं उतर चुका हूं इदर और चल करके इससे एक पार बाचीत करते हैं और यह बोल रहा कि यहां पर पुलिस अला यह बंदा अपने को परमीशन बिल्कुल भी नहीं दे रहा था फिलाल तुम्हारे भाई ने बहुत ज्यादा पंप मारे इसको इसको बोला कि अभी हम चाहें पूरी बिल्डिंग को सील करवा सकते हैं और यह बिल्डिंग है पूरी बिकार हो जाएगी और जो भी पार्टी हो रही है सब को अरेस्ट करवा सकते हैं तो यह बंदा कहा रहा है कि देखो सार मेरे हाथ में तो कुछ भी नहीं है पिर इसलिए मैनेजर को कॉल वेगरा करा और उसके अपने को परमीशन दे दी है अंदर चेक करने की तो हम लोग आये तो रेड के बहाने है तो फिलाल क्री से पर पूरे रेडी है बॉम वेगरा फिट करने के लिए यहां पर गाडियों के उपर नजर मारो पहुत ज्यादा गाडिया है यहां पर लैंड टूजर खड़ी हुई है रेंच रोवर है वाई मर्सिटीज है और यहां पर जी वैगउन भी है और पहुत ज्यादा तगडी तगडी गाड़ी है यार बाकी अब मेरे को यह मालूम नहीं है कि जिस बंदे को हम लोग पकड़ने के लिए उसका परसनल वहीकल कौन सा है अब यह तो अपने को नहीं मालूम यह फ्रैंक्लीन मालूम करेगा सब कुछ तो चलो अब चल दी से ना हम लोग आ चुके हैं अंदर पुलीस वाले हैं फिर लेस्टर ने ना कुछ एडिट वेगरा कर रखा था उस आईडी के साथ जिसकी यह रियल कॉस्ट्यूम थी अपनी फीचर वेगरा लगा करके नाम वेगरा चेंज कर रखा था तो हमने इसको बोला कि हमें ना ऊपर से इन्फोर्मेशन आई है कि यहा हमें पर्मेशन नहीं मिले तो अभी कि अभी मैं और पुलीस स्टाफ लेकर करके आऊंगा और पूरी पिल्टिंग को बंद करवा दूँगा शाय से डर गई होगी इसने अपने को पर्मेशन तो दे ही दिया है तो चलो अब लिफ्ट का डूर ओपन हो चुका है हम लोग भी हैं यह सबके सब माफिया है अब अपने को ना कोई ओल्ड मैन यहाँ पर सर्च करना पड़ेगा मेरे को बिल्कुल भी मालूम नहीं है कि वह कैसा है तो अभी ना अपने को पॉड़ी बिल्डर को फीडियो कॉल वगरा करने पड़ेगे तो वह देखेगा सब कुछ बता दे हुई है तो यह काम करता हूं मैं थोड़ा बहुत और आगी के साइड आ चुका हूं और यहां पर देखो भाई उपर के फ्लोर पर यह तीनों लोग आपस में सोए हुए हैं मतलब नशे में ही सो रखे हैं पूरे अब जैसे दैसे ना अभी तो अपने को पहले उस बंदे को रूणना होगा अब यह काम करते हैं जहां पर डांस वेगरा हो रहा है वहां पर मैं आ गया हूं और यहां पर वीडियो वेगरा कॉल मिला रखिए ट्रैवर ने अपने बाड़ी बिल्डर को यहां पर भाई तूना एक काम कर ट्रैवर मैं अंदर की साइड जा करके पूरा चेक करता हूं तो कनफर्म कर उस बंदे को अगर यहां पर हुआ तो मेरे को आ करके चल्दी से कनफर्म कर दे और उसके बाद हम लोग वेगरा फिक करके भागना शुरू कर देंगे फिर क्योंगी ना हमें वह जो पंदा है उसकी पिच्चर वेगरा भी क्लिक करनी होगी यहां पर लिया करके रख देता हूं बाकी ट्रैवर उस पार्टी के बीच भी गुम रहा है फायर फाइटर वाले कपड़े वेगरा डाल करके अब देखो वह यहां पर आता ही होगा तो मेरे को भी ना नॉर्मल एक्ट करना होगा जैसे मैं यहां पर कुछ सर्च कर रहा हू बाकी जितने भी लोग इधर थे वो यहां से उपर नीचे हो गए है शायस से और ट्रैवर पहुँच गया है आज आप ही ट्रैवर जल्दी से क्योंकि ना गाईज यहां सारे के सारे माफ यहां जितने भी लड़कियां और लड़के देख रहे हो तो वो दिमाग खराब कर स चुक्ए हैं और यहां पर इसने फिट पी कर दिया और यहां पर इसको उपर की साइड जाना है क्योंकि इसके लिसके ऑंदर के उपर की साइड लेता हूं कि ब्रॉपर रक दिया ना अरे बाइस ने अगर आपने पास है हम लोग प्रेस करके ब्लास्ट कर देंगे फिलाल इस ट्राइम पर मैं बीना ऊपर की साइड चलता हूं वह बंदा नीचे वाले फ्लोर पर तो बिल्कुल भी नहीं नजर आया वाकि इन में से भी नहीं है पूरी वीडियो कॉल फगरा करके चेक कर लिया ह और यह Travork कहा क्या एक मिनिट को पर यहां पर क्या कर रहा है कि वो बंदा क्या देख सब्सक्राइब ऑन ना यह तो बहुत ऊफाल्ड जैसा कि उसने अपने को बताया मैं और यह देख सब्सक्राइब क्यान ओ विशारा कर रहा कि बॉड़ी वियु ने बूल दिया कि यहीं तो ठीक है यार पिच्चर वेगरा क्लिक तो करती है पहले ना मेरे पास आजा ड्रैवर वैसे चुटकी में हम लोग उसको मार सकते हैं यहां पर ही क्योंकि ऊपर के साइट कोई भी बंदा नहीं है लेकिन अपने को उसको मारना नहीं है आप समझ रहे हो ना अपने को गिड्न खतम हो चुका है अपने को जाना है सीधा आपने सीग्रेट वाले बंकर पर बाकी का काम फ्रैंक्लिन का है शहर से वो यह काम करी लेगा आज आप ट्रैवर जल्दी से लिफ्ट के अंदर अब चल्दी से यहां से हम लोग ग्राउंड फ्लोर पर तो आ गए हैं अब यहां से हैं कर निकल नहोंगा जल्दी से बाकी यहां पर किसी को शक दो जाए अब छेलिसे नहीं नहीं से निकलते हैं सीधा बाहर की साइड तो ठीक है तर आपका काम यहां पर हुगय है हमारा भी काम इदर हो चुका है तो हो जो चुकए है तो आझ क्रिमिनल ज़दी से गाड़ी म इंदर बैट चाहेगा मेरी तो चलो नॉर्मल तरीके से ना मैंने काड़ी को तो रिवर्स वगरा कर लिया है और आजा ठीक है सर आपकी पार्टी है जो पहुत ज़्यदा खतरनाक चल रही है सब के जब भाई नसीड़ी है अपने देखे लिया होगा तो इधर सोया हुआ है को ट्रैवर रहा है वह फ्रैंक्लिन को लास्ट्रिम ड्रॉप करके आया हुआ था तो यह अपने को बिल्कुल उसी की लोकेशन पर लेजाएगा तो ठीक है अपने वीकल्स को हम लोग यहां पर पाक करते हैं तो एक काम कर क्रिमिनल तो ना गाड़ी के अंदर ही बैठा रहा है चुकि ना कायई फ्रैंक्लिन को भी बैक अप की जरूरेत पढ़ सकती है अब हम लोग चलते हैं सीदा इस कीट के अंदर और फ्रैंक्लिन अंदर के साइड़े कर रहा है कुछ है लोग झार यहां पर फ्रैंक्लिन अपना वीट कर घड़े ओ करके और अब चल्दी से हम वाश्रूम को करते हैं आप ब्लास्ट और बाकी आपको धमा का हलका सा नजर आ गया होगा जिस करके वहां पर ब्लास्ट वगरा हो चुका है तो चलो अब सब में ना इदर उदर भागा दोड़ी मच चुकी होगी तो चलो इस राइम पर वो तीनों लोग तो इदर से निकल च होगा क्योंकि ना गाइस अब चोपना में गाम है वह पहले ना किसी भी शॉप पर चलता हूं वहां पर चलके ना पर कपड़े विगारा में चेंज कर लेता हूं चलो गाइस वह पर प्पड़े विगरा डालने हैं बाकि जो साहिरे ना इसका पोहुत जदा फाइद है अपनी घाडी को मैं पूरा भगाने की ट्राइ करता हूं और यहां पर यह क्या हो रहा है एक मिनट भाई पागल है क्या कर रहा है इनको डाउट तो नहीं हो गया ना मेरे उपपर रुको यार मेरे को चुप चाप से जहते तरह से अपनी घाड़ी को लेकरके निकल लेकर लेना जाँ यार अरे मैं ना यहां भागने की ट्राइक कर रहा था लगर मेरे को लगर रहा है कि कोई सीन हो गया इधर, रुको उसे लेकर अन्हें ना फाइर फ़ायर करना अभी उसने fire करा था लेकिन अरे रे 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 रुको रुको मेरे को रुकना ही पड़ेगा क्योंकि ना guys अरे ने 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 शार बिल्कुल भी मतमारना मैं पुलिस वाला हूँ भाई मैं पुलिस वाला हूँ अपना aim नीचे कर लो अगर मैंने heads up करी होते हैं तो इसको शक हो जाता और ये कह रहा है कि अपने ID दे क्योंकि ना अभी mafia की यहाँ पर party हो रही थी वहाँ police वगारा का कोई भी काम नीथा कोई भी raid की हमें information नीथे और मैं एक real police वाला हूँ क्या तू भी एक real police वाला है बस मेरे को अपने ID दिखा दे अब guys ID तो fake है कैसे दिखा हूँ sir मेरी बास तुनो मेरी ID ना इस गाड़ी के अंदर है यार आप उस seat पर जा करके या ती seat पर जाओ आपको पता चल जाएगा यार चुपचाप से निकल लेता हूँ यार इस गाड़ी के अंदर जाकर के seat तूट नहीं आप चेक तो करो ना यार बिल्कुल आगे ही तो है एक बार चेक करो मैं यहीं पर खड़ा हूँ तो guys मेरे पाफ वैपन वेगरा कुछ भी नहीं है अगड़ा सीन हो जाए देखरो guys मैं अपनी काड़ी को लेकर के highway पर हूँ और वो पुलिस वाला भी आ गया और कमाल की बात पाथा क्या है मेरे को ना इस गाड़ी के अंदर एक वैपन मिल चुका है जो कि यह है एक गड़ चलना निकल इदर से और नहीं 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 इसमें तो मेरे को निकाल गया है यहापर रुको भाई मेरे को यहां से नहीं निकलना होगा अपनी इस वाली काड़ी को लेकर किया वैसे अरे यार एक काड़ी ही पहुत ज़्यदा विकार है हटो ना भाई मेरे को जाना इदर उस तेखरो पुलिस वाले आ गए हैं रियल वाले रूपो मेरे को और बढने को और मारना पड़ेगा जो कि मैंने मार दिया इससे मेरे को यह वाली गन मी लिया तगडी वाली ठीक है इसको भी मैंने कटम कर दिया अब घाइस पूरी फुल स्पीड में इस गाड़ी को ले के निखलता हूँ अरे यार भगाता हूँ पुरी फुल-स्टीड में इस वल्ट पुलिस वाली घाड़ी को और पुलिस का साइडिन पेहले क्लूस को मेरे को एस से पहले कि हैलीकॉप्टर विगरा मेरा पीछा करें बाकि पुलिस की घाड़िया तो मेरे पीछे विगरा सथना कोई काम कर लिया फता नहीं नहीं करा वो तो विर को विल्कुल मालूम नहीं श्याँ अगर मैं उस टैनल के अंदर शाकर करके गाड़ी करके यहां से फुलस को चकमा दे पाऊं तो इतना सई पहले ना, एका दिए बंधे को मैं बजाओ, गुषा रहा है, कोई भी ने आ रहा, पराल इस ऱा сможं पर भाइक मेरे को मिल चुक यह, अरे ने रहा है, यह लिद Perhaps भाइक है, यह पता नहीं, बनो भाइक मे को बंदे थर से रही, प्रॉप यह बंदा आ रहा है, उनके तो तुम् चलो यार अब चल देशे ना यहां से मैं अपनी फूल स्पीड में बाइकों पहले पुलिस से एसकेप करवाता हूँ और उसके बाद अपनी सीग्रेट वाले फंकर पर चलता हूँ और ऐसे ना पाइक की स्पीड सही रहेगी कोई गाड़ी के मुताबिक पाइक की स्पीड बहुत अधर तकड़ी है और विली वेगरा मारते हैं पूरी फूल स्पीड में निकलना होगा आथ तो रिस्क वाला काब हैं अगर मेरे को पकड़ा तो सीधा ना गाइस यह लोग मेरे को जेल कर देंगे और तकड़ा वाली साइड तो आ गया हूँ और है लिकाप्टर मेरे पीछे पड़ा हुआ है मेरे पास गाइस कुछ तकड़ा वैपन नहीं है जिसकरके मैं इनकी गेम बजा पाऊ है हेलिकाप्टर को तो मैं पुल्फल भी नहीं मार सकता रुको मेरे को ना जल्दी से भगाना होगा प्रेस वाली पास को और यह हेलिकाप्टर भाई चल दी से ना गैस मैं इस मेज के अंदर चल करके छुपता हूं और चुबी पुलीस वाला अगर आया भी तो मैं उस के ना एक रख के बचा दूँगा पिस्टल ठीक है ना इस पूल बलेर के अंदर आ करके छुप गया हूं और पुलीस की गाड़ी आ गई है यार अरे यार द मैंने इसके बजा दिया लेकिन इसके बजा नहीं है अभी शॉट मैं कवर में हूँ इसको आने दो अगर अब आया ये मूँ पर एक शॉटकन खाएगा वो प्री फायर मेरे पास ठीकी पॉम नहीं है ना अरे नहीं यार पुलिस की गाड़ी में से वो तो मिला ही नहीं मैं भागता हूं यार थोड़ा सा अंदर की साइड नहीं तो यह तो तिककत दे देगा तकड़े बाली मैं हाँ चुका हूं अंदर की साइड में और यह पूरी एक भूल बलईया है तो मैं यहां पर हूँ और आने देओ आने दो इसको तो चल निकल इदर से लगी लग गया भा रास्ता बाहर निकल लेगा तो चलो पूरा प्रॉपर रास्ता मिल चुका है अब और कोई पुलिस वाला ना आजाए मैं भी नहीं यहां से इस वाली बाइक पे बैट करके जहां से आया था वहां से वापिस से निकल लेता हूं बड़ा रिस्क वाला काम नहीं हो गया इदर बहुत जादी डिंजर काम है जा लो गाइस यहार इस ट्राइब पर मैं अपने बाइक को लेकर के पहुँच गया हूँ जैसे तैसे अपने सीग्रिट वाले बंकर पर और आपने भी देखा होगा मेस के अंदर भी मेरी हालत बहुत जादा खराब कर दी थी पुलिस वाले ब फिलाल तो मैं अकेला पहुच किया हूँ और यहां पर लेस्टर और अपना बॉडी बिल्डर है तो ठीक है गाइस अब चल्दी से ना हमने तो अपना काम कर दिया है फ्रैंक्लिन यहां पर अभी तक नहीं आया यार अब लेस्टर से बात करते हैं जिसको सब कुछ बताते ह खंतरनाक वाला सीन हो गया था इस ट्राइम पर मेरी ना लेस्टर से पूरी पाचित तो हो गया है और बोडी बिल्डर कह रहा है कि यार फ्रैंक्लिन ने अपना काम करा भी होगा कि नहीं क्योंकि बंदा तो मैंने तुमको सही दिखाया था लेकिन अब सारी बात देखो या पूरी रश में से अब मेरे को मालूम नहीं है वो कुछ करके भी हाया लेकिन मेरे को ना यार बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है तो मैं अपनी पाइक लेकर करके ना गाइस वापिस से उसी वाली लोकेशन पर जा रहा हूँ अब देखा जाएगा लेकिन एक मिनट औरे भाई फ्रैंक्लिन आ गया है और शैस से इसके अंदर वो बंदा है और इसके गाड़ी की हालत बहुत ज़्यादा खराब होगी है यार और यह कह रहा है कि इसके पीछे बहुत ज़्यादा पढ़ गये से जिस करके इसको टाइम लग गया और सही में गाईस वेर को भी पूल लेकिन इसको ना मैं ही दिखा हूँ अभी आख खुलते ही तो यह कह रहा है कि तो है कॉन मैंने का देख अभी तेरा दोस्त दिखाता हूँ मैं यहां पर भाई आ चुका है अपनो बाडी बिल्डर और इसने तो गाईस की गंदी ही गेम बजा दिया है देखो मैं तो दूर ह चुका हूँ मेरे को कुछ भी नहीं लेना देना उदर और देखो गाईस यार बहुत जदा गंदा पीट दिया इसने उसको अरे यार फाइनले हमने इसको कर दिया है और लेस्टर कहरा है कि हम लोग से पूरी इंफोर्मिशन बगारा निकलवाएंगे साथी साथ हम लोग न यह एक मेग एपिसोड था तो सब्सक्राइब कर दो हम लोग 5 लेक सब्सक्राइबर्स के बहुत चादर क्लोज है आई होप आपको मज़ा होगा अज की वीडियो में तो ठीके गाईस मिलते हैं बहुत याल अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई गाईस लफ यॉ आल